कि sin pi by 6 into cos pi by 3 plus cos pi by 6 into sin pi by 3 का मान है सबसे पहले आप यही जान जाएए कि इसमें pi मतलब 180 degree 180 में अगर 6 का भाग देंगे तो 638 यानि कि 30 degree pi by 6 को हम लिख सकते हैं 30 degree pi by 3 को क्या लिख सकते हैं 1803 यानि कि 60 degree लिख सकते हैं तो यह हो गया 30 degree यह हो गया 60 degree तो आईए हम solve करते हैं कि कैसे हम solve करेंगे दो तरीका है बहुत simple तरीके से भी आप solve कर सकते हैं जैसे कि इसका मतलब होता है 30 degree तो हम लिख देंगे simply sin 30 degree इसका मतलब होता है 60 degree pi by 3 मतलब pi by 3 मतलब 60 degree तो यह हो जाएगा cos 60 degree तो cos 60 degree हमने लिख दिया प्लस के साथ कोसस 30 डिग्री और साइन 60 डिग्री तो ये हमने इसको इस तरीके से लिग दिया अब आप एक फॉर्मुला जानते हैं कि साइने कोफ भी प्लस कोससे साइन Personally साइने प्लस भी होता है एक की जगा पे 30 डिग्री है और दीजगापे 60 डिग्री है तो तीज साइन. 30 कमान पता है. कॉष इस का मान पता है. और साइन. 64 कमान पता है तो डिरेक्टली सभी मान को रखके और गुड़ा करके और इसके बाद बटा का जोड कर देंगे आपका अंसर निकल के आजाएगा जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 37 कमान एक बटा दो होता है एक बटा दो हमने रख दिया कौस 30 डिगरी कमान एक बटा दो होता है एक बटा दो हमने लिख दिया कौस 30 डिगरी कमान अंडरूट तीन बटा दो होता है और बटे में दो गुड़े दो बराबर चार होगा ठीक है LCM लेंगे तो इसका LCM हमारा हो जाएगा चार और तीन और एक चार उपर भी हो जाएगा चार से चार कट जाएगा एक बार में एक आपका अंसर निकल के आगया तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं तो आएगे देखते हैं कि कौन सा ओप्सन हमारा मेंच कर रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओप्सन नमबर ए हमारा बिलकुल करेक्ट आंसर है